टॉक्षर बाबा साहिप आमबेटकर ओपन उनिवरस्टिटी आपनों विशय छे भोजन अने पाण हवे भोजन अने पाणी एक खुबज साधारन लागतों विशय छे पण दीवस दर्म्यान आमा आपने जेटलों एकाग्रताथी इन्वाल्द धैशु इतली आपना स्वस्थ रेवानी शक्त्योताओने आपने वधार्ता जेशु आईरवेद नी अंदर वज्यानी क्रिते आप बाबतों ने समझावामा आवी छे हवे भोजन नी जो आपने वाद करिये तो एकाग्रताथी जम्वू तन मने भुंजीता आवो शब्द प्रयोग आईरवेद मां करियो छे मतलब खोराक नी साथे तन मने ताथी जम्वू आपने रोटली खाई रहा होई तो आपने रोटली नो क्योव स्वाद ले रहा छे ए रोटली आपने शरीर नी अंदर आपने लही रहा छे तो ए आपना शरीर मां शक्ति उद्पन करवामां एक खोंब मोटों रोल प्ले करवानी छे एवी भावना साथे आपने दरेक कोड याने एने फील करवो जोई एने चावो जोई एने मात्र एना विचारों मां इन्वाल्ट हो जोई भोजन लेवानी आ पद्दती थी आजनी जे कूपोशन नी समस्या जे विश्व भर नी समस्या थाई गेई छे पड़ मित्रों हुँ एम कव के दरेक व्यक्ति ने साधारन ख शरीर ने आवश्यक बधाज पोशक ततों मड़ी शके छे आपनों शरीर ए पांच महाभूत नों बनेलों छे आकाश, वायू, अगनी, जल अने प्रुद्वी आज पांच महाभूतों थी समग्र शुष्टी ना दरेक पदार्थ बनेला छे एमा वनस्पतियों नों पन समा विश्थाई शे आपने भोजन मा जे बस्तूर लईए छे एमा आ पांच महाभूतों हाजर छे जो भोजन तनमाई ताथी लेवा मा आवशे तो ए भोजन ना बदाज ततों ए पांच महाभूतों आपना शरीर नी रिक्वार्मेंट ने फुल्फिल करी शक्षे अन्य हमेश आपने योग्यों पोष्ण एमा थी मढतू रहे शे जमती वकते वात्चेत करवी हसू टीवी जोवू आवी बदी बाबतों ना कारणे ए भोजन मा थी आपने सो टका शक्ती मढती न थी जेना कारणे आजे जुदा जुदा तत्तों नी उनप ना थता रोगो ए आपने व् बोजन मां इन्वाल्मेंट एक खूप अगरत्यनी बाबत चे हवे क्यारे खाऊ किटली वकत खाऊ दरेक माटे आ नियम जुदो जुदो रहे शे आईरवेद मां सामाने रहे ते एक वकत दीव से बोजन करू और एक वकत सांजे बोजन करू सुर्यास्त पहला भोजन करे ल लागी छे त्यारे बोजन करवा माव शे तो एनो सोट का फाइदो आपने मर शे पची हीत कर खौराक लेओ मतलब शुष्टी मा उपलब बधाज शाक बाजी ये बधाज लोकों माटे नथी बन्या दरेक व्यक्तिने पोता ने अंदर थी ए वस्तु खबर पड़ती होई च हवे हीत कर नी पची आवे जे मीत कर मतलब के एनू माप जाडवू खूब अगत्य नूँ छे आपने लाडवा माफक आवे चे आपना माट हीत कर चे पने लाडवा नू प्रमाण किटलू लेओ तो आप जेम लाडवा खावानी शरुआत कर शो त्यारे आपने अंदर थी एक संदेशों मडशे के हवे आपनों शरीर संत्रूप्त थाई ग्यूचे ले हवे वदारे खावानी जरूर न थी आपनी होजरी ने कालपनिक रीते आपने चार भाग मा वहेंची देए तो एमा बै भाग जेटलों ठोस खोराक एक भाग जेटलों पाणी औने चोथो भाग ए वायू माटे खुलों राखवा थी आपने ए भोजननों सुपेरे पाचन करी शकीशू अने एना तत्वोन शरीर मा योग्य रिते उप्योग मा लावी शकीशू ए रिते भोजन करवानों एक आ साधारन नियम मैं आपने बतावें आनी साथे एक विशेश कंसेप आईरुद आहार नों आयर्वेदमा आप वबा मायों चे अवे दूद नी साथे खटाश नोखावी, दूद नी साथे नमक नोपरयोग न करवो, दूद नी साथे डूंगडी के लसड नोपरयोग whatever कारो, करण के ये विरुद आहार चे। अबे विरुद आहार मतलब अपने दूद अने खटास ना उदाहरंती समझी के जो दूद अने खटास एटले के कोई पन खाटू फोड के लिम्बू एनने दूद साथे भेगू करी ने जो शरीर नी अंदर लेवा मा आवे तो आपनों शरीर एने पाचन करी नथी शक्तू ए एने शरीर नी बाहर फैंकी पन नथी शक्तू मतलब विरुद आहार मा कहेली बाबत जो लेवा मा आवे छे तो ये शरीर माटे एक प्रकार ना एवा विश्द रव्यमा निर्मान पामे छे के जी नथी शरीर नी बाहर नी करतू के नथी शरीर ने शक्ती आपतू अने जो आउ लामबो समय चालतो रहे छे तो जुदा जुदा चामडी ना रोगो मानसीक रोगो के पाचन तंत्रना भेंकर व्यादी धवा नी शक्केताओ पन वत्ती होई छे एटले विरुद आहार नो सेवन कोई काड़े न करू एक बे वकत दूत साथे खटाश लेवा थी के तकलिफ न थाए तो एम न मानता के आवस्तु भविशे मां पन तकलिफ नहीं करें जो कोई तबक के पाचन सारू होई तो तरत तकलिफ न पन थाए पन लांबा गाड़े तो ए नुक्षान कारक छेज एटले आयर्विद मां कहेला दरेक विरुद आहारों नो त्याक करो ज पहला ना जमाना मां जे माटी ना वासनों प्रयोग थतो तो खोराक ने रांद्वां मां एक खुबज वईग्यानिक हतो अने आजे पन आपने जोई रहा छे कि समाज मां आ बाबत नू प्रचलन वधी रहुँ छे एलियूमिनियम ना वासन मां रांदेला खोराक करता माटी ना वासन मां रांदेलो खोराक एक खुबज वईग्यानिक छे अने विशाक्त तत्तो थी मोक्त छे ए बाबतों नी काड़जी राखवी अने रसोई घर उतले कि आपनों रसोडू एक चोखु होई अने त्या एमनी भावना थी ए रसोई ने जो बनावा मां आवे तो ए रसोई चोकस गरना बदाज सब्यों मां टे खुबज एतकारी बनी रहे शे ते तो कनफॉर्म बाबत छे चे हवे उपवास इटले के बूख्या रहवानी एक फैशन त्यार चाली छे मित्रो अयर्विद मां उपवास इटले के लंगन नी एक वात कहवा मा आवी छे लंगन एटले शरीर मा लागवता लावे एवी दरेक क्रिया अने उपवासनों वईज्यानिक अर्थ तो एव थाई छे के जातनी नजी क्रेवू रोज जे आपने अनाज खाता हो ये एना बडले कोई फराडी वानगियों खावी कि जे कदाज वदू तेल वाड़ी होवा ना कारणे वदू भारे होई जे उपवासना अर्थ थी तदन विपरित दिशामा काम करें छे एनी वाद क्या है करवा मा आवी ना थी अने एक फराड शब्द ए अपब्रणशित शब्द छे फोड़नो आहार एटले फड़ा हार एवा शब्द उपर थी एने फराड तरीके केवा मावे छे अने फराडी पीजा अने फराडी सेंड्वीच पन मार्केट मां मरती थाई गे छे तो मित्रों उपवास एक एवी बाबत छे के जुदा जुदा समय आपने जारे वदारे पड़तों खोराक लिदो होए ने उँ लागे के शरीर ने एकाद टाइम भोजन थी आराम आपवानी जरूर छे तो ए पाचन तंत्र ने री सेट करवानू पाचन तंत्र ने वधू कार्यान वीद करवानू एक बहुज सरण पगलू जे भूक करता ओछू खावू एपन एक प्रकारनों उपवास छे इतले अमुख समयान तरे आरिते दरेक व्यक्ति जातना साथेना सम्वास्ती उपवास करवो जोईया वधारे पड़ता उपवास करवा थी पर्ण अनेक वायू ना रोगो थाए जे जे मा सानधाना दुखावानों प्रश्णपन होई शेके के रातरे उंग न आवानों प् वदू पर ता उपवास पन नुक्सान कारग थाई शके छे एटले आयर्वधिक डॉक्टर ना मार्क दर्शन हेटर आप उपवास करी शको छो अने रूतू अनुसार नियमित रीते अठवडियामा एक टाइम के अड़ो टाइम आवी रीते उपवास करी ने आप आपनी जात अनुसार ने तंदूरस्त चोकस राखी शको छो त्यार बाद आवे छे अगनी नी रक्षा एटले के जट्रा अगनी नी रक्षा मित्रो आपने जेपन खोराक खईये छे एनू रुपांतर शरीर नी अंदर वायू पित अने कफ मा थाए छे आयर्वेद अनुसार आ शुष तिक्त अने कशाए एटले के गड़ो खाटो खारो तीखो तूरो अने कड़ो आहार एमाजे पहला त्रण चे गड़ो खाटो अने खारो खोराक ए आपना शरीर मा कफ बनावे छे एटले जो गड़ो खाटो अने खोराक वधारे मात्रा मा लेवा मावे तो शरीर मा कफ नू खारू अने तीखोँ वधारे प्रमाण मा खावा मावे तो शरीर मा पित्नूप्रमाण वद्छे शरीर नी पाचन शक्ती पित्ना करने मंद थर शे औने पित्नना रोगों जवाबदार बन शे तो सारा मां सारी वस्तु ए छे के समतोल आहार लेओ कि जे आपना खोराक मां गड़िऊ खाटू खारू तीकू तूरू अने कड़ू ए बदूज आपनी बोजन नी डिश मां होई आपना खोराक मां होई तो ए आहार आपने स्वस्त राक्षे आपना आपना शरीर नी अंदर पाणी नी रिक्वार्मेंट ने पूरी करवा माटे आपने तरस लागती होई छे आपने जेपन कारिय करता होई ए दर्म्यान आपने जयारे तरस लागे त्यारे बैथी त्रण गूटडा साधारन पाणी पीवू ए योग्य प्रैक्टिस छे गणी पाणी पीवा थी शरीर नी सफाई थाई जती होई छे एक बाबत खास याद राग जो आपनों शरीर एक कोई पाइपलाइन न थी के जैमा आप वधारे पाणी नो धोद जवादो एटले बदी पाइपो चोकी थाई जर शे ना आपने लिदेला पाणी ने पन शरीर ने न पाणी पीवा थी अटला ग्लास दरोज पाणी पीवा थी बाबत आईर वेद म हैं क्या है कहवा मा आवी नती कफ प्रकुतिवाडी वेक्तिने पाणी नी जरूरत कधा जाखा दिवस मा एक बै ग्लास पन होई शके अन्य पित तने वायू प्रकुरती वाडने दिवस मां द जमता तो अड़्धो एक ग्लास जेटलू पाणी वच्चे वच्चे घुटडा घुटडा प्रमाणे लई शकाए पन जमवानी पहला के जमीने तरत वधारे पड़तु पाणी कदी नहीं पीवुँ जुए ए पाच्चन शक्तीने संपूर पणे खोर्वी नाखनारी बाबत अन्ने एवी नानी नानी बाबत तो थी जो आपने काड़ी राखता रहिशू तो केटलाई रोगों थी आपने बचीने रहिशू एटले जमती वखते अरधोय ग्लास थी वधारे पाणी कदी न पीवुँ जुए ए बाबत पाणी नी साथे खुप अगत्तिनीर ते संक्ड पाणी वजन घटाडेज एव नथी एनो योग्य मात्रामा प्रवग ए आवश्यक छे ठंडी रूतुनी अंदर उकाडेलू पाणी ए सारी बाबत छे अन्ने गर्मीनी रूतुमा मातलानी अंदर मुकेलू अन्ने ठंडू करेलू पाणी आवश्यक छे पन फ्रीजनू योगों मा न लेवू ए आपना स्वास्तेने जाडवी राखवा माटे खोब अगर्तियनी बाबत छे आई आपने बोजन पाणी विश्यक पूर्ण करिये छे तैंक यू